सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल Success Rojgar में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार में नई भर्ती शुरू हो चुकी है 2022 की, और पद की बात करें तो कंप्यूटर ऑपरेटर और स्टेनोग्राफर की पोस्ट निकाली गई है, जिसमें टोटल पोस्ट की अगर बात करें तो एक सौ उनतीस टोटल पोस्ट है, जिसमें आपको जॉब जो अगर लगती है तो इसका जॉब लोकेशन जो होगा पटना रहेगा। जिसमें योग्यता की बात करें तो ट्वेल्थ पास के आधार पर यह भर्ती निकाली गई है। ट्वेल्थ पास यानी कहने का मेरा मतलब कि ट्वेल्थ पास आप किसी भी सब्जेक्ट से किए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, यानी किसी भी स्ट्रीम से है तो आप इस फॉर्म को इजीली भर सकते हैं। जिसमें चयन किस प्रकार से होगा और आयु सीमा क्या रहेगी, तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे जो मिनिमम आपका एज रहेगा वो 18 साल तो रहेगा ही रहेगा, जिसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जारी कर दिया गया है, जो आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस एडवर्टाइजमेंट के जरिए क्या कुछ बताया गया वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। साथ ही साथ आप लोग किस प्रकार से आवेदन कर पाएंगे और ये भर्ती आई कहाँ से है वो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अभी तक आपने हमें Facebook Page पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो और लाइक जरूर कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे भी आपको हर छोटी बड़ी अपडेट्स मिलती है। और साथ ही साथ आप हमसे सीधे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं और आपको जानकारी step by step complete provide करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं इसके ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर, और इम्पोर्टेंट डेट में बताया गया है कि स्टार्टिंग डेट जो है मार्च थर्ड वीक, जो यहाँ पे देख सकते हैं, यानी थर्ड मार्च के जो थर्ड वीक होगा उसमें आप सभी लोगों को आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। और एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बताया गया है, इसके बारे में अभी कोई चर्चा यहाँ पे नहीं किया गया है, तो जिसे इसका कोई अगला नोटिस आता है तो आपको अपडेट मिल जाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए कि इस बेभर्ती आई कहाँ से। जॉब लोकेशन की बात करें तो पटना बिहार आपको रहेगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। एज लिमिट की अगर बात करें तो एज एज ऑन 1 जनवरी 2022 के आधार पे आपको एज का गणना किया जाएगा, यानी कट ऑफ डेट रहेगा मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 37 साल। Age relaxation upper age limit as per rules के हिसाब से इसको आपको रहेगा। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो एक सौ उनसठ पोस्ट निकाले गए हैं, जिसके अंतर्गत आपको बता दें तो यहाँ पे बताया गया vacancy details for Patna high court stenographer and computer operator online form 2022। ये भर्ती जो आई हुई है दोस्तों पटना हाई कोर्ट के तरफ से आई हुई है स्टेनोग्राफर एंड कंप्यूटर ऑपरेटर की, जिसमें यहाँ पे बताया गया है इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपसे आगे देखेंगे उसके जो एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है उसमें यहाँ पे बात करें तो पोस्ट नेम आप देख सकते हैं stenographer and computer operator. Post wise vacancy distribution में अगर देखेंगे तो स्टेनोग्राफर के एक सौ उनतीस पोस्ट है और कंप्यूटर ऑपरेटर के 30 पोस्ट निकाले गए हैं। पे स्केल की अगर बात करें तो एज पर रूल्स के हिसाब से इसके आपको इसमें सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में मैंने आपको पहले बता दिया कि Patna high court steno and computer operator recruitment 2022 में बताया गया है कि stenographer candidate who have passed class twelfth intermediate examination from any recognised university in India will be considered for this recruitment. यानी ट्वेल्थ पास आप किसी भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से किए हैं इंडिया के, तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। और कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पे बताया गया candidate who have passed graduation from any recognized university in India will be consider for this recruitment. यानी इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी से आप ग्रेजुएशन पास है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए। तो इसमें बात करें, यहाँ पे बताया गया कि how to apply for Patna High Court Stenographer and Computer Operator recruitment 2022। Candidate can apply through link provided below और they can also apply through official site of the Patna High Court before last date, जो यहाँ पे दे, दे रखा है। तो लास्ट डेट अभी निकला नहीं है, जिसी इसकी बहाली स्टार्ट होगी तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगा किस प्रकार से अप्लाई करना है। उससे पहले आपको देखना होगा कि इसमें क्या क्या चीज़ आपको लगेगा। तो यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए स्कैन इन जेपीईजी फॉर्मेट में आपको फोटोग्राफ इमेज लगेगा, signature image, hand written self declaration आपको देना होगा। इसके साथ साथ mode of selection for Patna High Court Stenographer and Computer Operator recruitment 2022 selection will be based on, तो रिटन एग्जामिनेशन और टाइपिंग टेस्ट के आधार पे आपको इसमें सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं लिंक एक्टिव सून, तो यहाँ पे जैसे लिंक एक्टिव होगा तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से अपडेट मिल जाएगा। और शॉर्ट डाउनलोड शॉर्ट नोटिफिकेशन जो यहाँ पे दे रखा है तो इसको इसके बारे में आपको दिखा देता हूँ कि ये जो रहा नोटिफिकेशन आप लोग देख लीजिए। तो ये रहा पटना हाई कोर्ट जो यहाँ पे देख सकते हैं इसका नोटिफिकेशन। और इसके साथ साथ जैसे कोई अगला नोटिफिकेशन आता है तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं ये सभी जानकारी आपको बेहद पसंद आए। हम मिलते हैं इस तरह के एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। जय हिंद।